Hello all and welcome back to Geography Optional classes. Paper1 में हम लोग कर रहे हैं Climatology का चैप्टर और इससे पहले हम लोगों ने देखा हुआ था जितने भी क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशंस हैं, तो इन सब के बारे में हम लोगों ने देख रखा है। आगे हम लोग और बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ और भी टॉपिक्स जो हमारे बचे हुए हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं। Let us start, let us complete and let us crack. But before that, these are our contact details and these are the other courses. These are advanced geography course or test series for the geography optional, and for GS courses you can obviously subscribe for the these courses. इसके अलावा ई गुरुकुल प्रोग्राम भी लॉन्च हो रखी है। For that you can also drop an email on recognitionias@gmail.com. From there you will get all the detailed about this program. Syllabus wise अगर देखें तो we have already completed almost uh, all the uh, topics, but uh, today we are going to discuss hydrological cycle and then हमारा जो global climate change, role and response of man in climate change है, और थोड़े मोड़े हम लोग अप्लाइड जो अप्लाइड Climatology के बारे में भी और Urban Climate के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो फटाफट शुरू करते हैं हमारा डिस्कशन। सबसे पहले हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के बारे में देख लेते हैं, because this is very short topic, काफ़ी स्मॉल, काफ़ी ईजी और काफ़ी बच्चों वाला टॉपिक है। यहाँ पर देखिए पानी के बारे में यहाँ पर बातें हो रही हैं कि वाटर साइकिल क्या होती है। तो बस पानी जहाँ जहाँ से आया है, पानी जहाँ जहाँ से जा रहा है, वही आपकी आ जाती है वाटर साइकिल। जैसे कि आइस में आपकी पानी है, इसके अलावा वाटर बॉडीज़ जैसे कि सॉइल हो गया या फिर जितनी भी लेक हो गई, ओशियंस हो गई, ये सब वाटर बॉडी हो जाती है। इसके अलावा ह्यूमन में हमारे खुद भी पानी पड़ा हुआ है, वेजिटेशन में पानी पड़ा होता है। इन सबसे जैसे आइस से सब्लिमेशन हो जाएगी, जो वाटर बॉडीज़ है वहाँ से इवेपोरेशन हो जाएगी, जो ह्यूमन बॉडी है वहाँ से रेस्पिरेशन हो जाता है, और फिर अल्टीमेटली यहाँ पर ट्रांसपीरेशन हो जाएगी और इसके थ्रू वाटर जो है वो वेपर के फॉर्मेट में एटमॉस्फेयर में पहुँच जाएगा। फिर उसके बाद से यहाँ पर कंडेंसेशन होगी, ultimately it will form dew, frost, fog या फिर क्लाउड, और फिर अल्टीमेटली यहाँ से प्रेसिपिटेशन होकर के या तो स्नोफॉल के फॉर्मेट में या फिर रेन या फिर ब्लिजर्ड या फिर स्लीट या फिर हेल स्टॉर्म के फॉर्मेट में अल्टीमेटली ये पहुँच जाएगा ग्राउंड पे। और ये अल्टीमेटली जो पूरा का पूरा ये जो साइकिल है, इसी साइकिल को हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। तो this is quite simple thing and इन सब चीज़ों को आप लोगों ने पढ़ा ही होगा ऑलरेडी। अब हम लोग ज़रा चलते हैं और थोड़े से टेक्निकल, थोड़े से कॉम्प्लेक्स और थोड़े से टफ डिस्कशन की ओर आते हैं। So we are going to talk about the climate change. दिखने में आपको बहुत ईजी टॉपिक लग रहा होगा, बट यहाँ पर देखिए जब भी आपसे Climate Change पूछा जाएगा इन Geography Optional, तो आपको थोड़ा सा अलग लिखना होगा। अब यहीं पर आपका डिफरेंस आ जाता है।
अगर Climate Change एक इन्वायरमेंट के टॉपिक में पूछा जाएगा या फिर कह लीजिए gs के टॉपिक में पूछा जाएगा तो फिर आप इसकी इन्वायरमेंट के बारे में लिखेंगे। लेकिन जब Climate Change in geography optional पूछा जाता है, यहाँ पर आपका कंटेंट थोड़ा सा ज्योग्राफिकल होना चाहिए और उसके लिए आपको कंटेंट थोड़ा सा अलग लिखना होगा। जैसे हम लोग शुरुआत करेंगे अपने डिस्कशन की कि Climate Change क्या होता है और फिर हम लोग देखेंगे कि how did Climate Change happen, कैसे हुआ आखिर में, और इसके लिए हम लोग बातें करेंगे जियोलॉजिकल टाइम स्केल से। तो आपको एक चीज़ तो समझ में आ गया होगा कि ये जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है यही एक्चुअल में Geography Optional के लिए एक रामबाण इलाज है। मतलब आप बोल सकते हैं this is the Brahmastra for geography, क्योंकि जहाँ पर भी हम लोगों को यूज़ करना पड़ा है, जैसे हम लोग physiography of the Paper 2 से ही हम लोग शुरू करते हुए आए हैं इस ज्योग्राफ जियोलॉजिकल टाइम स्केल की, और लगातार जहाँ पर भी हम लोगों को एक जनरल को geography में बदलना होता है we simply put this concept here. तो वही चीज़ यहाँ पर भी करेंगे हम लोग, देखेंगे सबसे पहले क्या चीज़ है। तो Climate Change के बारे में आप सिंपल सी चीज़ जानते हैं कि कोई भी जो भी रेगुलर फिनोमिना होती है, अगर उस रेगुलर फिनोमिना में कोई भी चेंज आता है then we call it as a change, और इसी को हम लोग बोल देते हैं Climate Change. अब ये Climate Change देखिए अलग-अलग पैरामीटर के कारण से होता है। जैसे रिसेंट में भी खोजा गया है एल नीनो ला नीना हो गया, या फिर आपकी एंसो हो गई, या फिर आपकी इंडियन ओशियन डाइपोल हो गया, या फिर मोडोकी हो गई, this is मोडोकी अभी रिसेंट में खोजा गया है, या फिर मैडन जूलियन कंसेप्ट हो गया, एम जे ओ हो गया। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं कहीं ना कहीं Climate Change में हेल्प करती हैं, Climate Change को ही आगे बढ़ा रही हैं। अब हम लोग जो बातें करेंगे, we already know about the Climate Change, now we have to get into the geological time scale. और देखिए यहाँ पर आपको चीज़ें रट्टा मारनी है, जैसे through the average ambient temperature of the planet is fifty, 15 degree centigrade ये होता है, लेकिन this is not and never been constant, हमेशा चेंज होते हुए रहा है। हमारे पास्ट में भी, हमारे प्रेजेंट में भी चेंज हो रहा है और इवन हमारे फ्यूचर में भी it is going to change. The planet has gone through very hot conditions like the earth pre Cambrian time पे अगर बात किया जाए तो उस समय टेम्परेचर काफ़ी हाई हुआ करता था। इसके बाद से हेडियन टाइम आया था with the ice ages and ultimately जो हमारी आगे प्रोसेस हो ही रही है। So this kind of, uh, you can say geological time scale में we have already seen a high temperature and the low temperature of the ice age, and ultimately हम लोग ये बोल सकते हैं, कंक्लूड कर सकते हैं कि कंटिन्यूअसली यहाँ पर हमें एक चेंज देखने को मिल रहा है in terms of temperature. The only thing is constant about the earth climate is the change. यही एक कांस्टेंट है कि जो बदलाव है वही एक बदलाव जो है वो कांस्टेंट बदलाव है।
आगे बात करें हम लोग तो देख लेते हैं आखिर में थ्रू the geological history आखिर क्या रही है climate change. So this is purely factual for you and you just have to memorize it. The earliest temperature were very hot because nebula were still contracting. सीधी सी बात है, शुरुआती दिनों में जब प्लानेट जो होता है वो डेवलप हो रहा था, and the internal heat was consistent, consistently being released by volcanism. In the absence of atmosphere, the planet was exposed very high insulation and meteorite impact वगैरह ये सब जो होता है प्लानेट को गर्म रखा था। आर्कियन टाइम पे अगर हम लोग आ जाते हैं तो जो अर्थ है वो वार्म और ह्यूमिड हो गया, and on the ocean forming that supported life पहली बार, तो पहली बार यहाँ से लाइफ जो है वो रियलिटी में आना शुरू हो गया था। The late pre Cambrian between 950 million years before present and, uh, 650 million years before present was a phase of ice age. तो इस समय आइस एज वगैरह आ रखी थी और यहाँ पर जो पूरा का पूरा हमारा एरिया है वो आइस से ढक गया था और इस तरीके से हमारी जो फियोर्ड्स वगैरह है वो डेवलप हो गई थी। इस तरीके से हमें डिफरेंट टाइप के लैंडफॉर्म देखने को मिल जाती है। इनफैक्ट आप लोगों ने एक मूवी भी देखी होगी, this is animated movie, but as it has given a very nice message. Ice age की मूवी भी है, उसको भी आप लोग देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी और काफ़ी एक इंपॉर्टेंट मैसेज देती है about the climate change and endemic, कि आखिर में कोई चीज़ एक्सटिंक्ट जब हो जाएगी तो what will be its effect. So this is the thing that this movie has shown. The Cambrian times again become warm and humid. बाद में फिर ये जो टाइम पीरियड आता है वो वापस से वार्म एंड ह्यूमिड हो जाता है अगेन, यानी कि Climate Change, ठीक है। So therefore the Cambrian explosion, lot of life form evolved. Early Paleozoic right from the Devonian times was warm. This is warm and humid with a dense forest, invertebrate and other marine life form. तो हम लोगों ने शुरुआती दिनों में एक जियोलॉजिकल टाइम स्केल की एक वीडियो डिस्कस की हुई है और वहाँ पर हम लोगों ने क्रोनोलॉजी वाइज जो है डिस्कस किया हुआ है कि किस समय पर क्या हुआ था। अगर आपने नहीं देखा है या फिर उससे गो थ्रू नहीं हुए हैं तो देखिए वीडियो के सजेशन में आ जाएगा। End of the video you can watch that. So that is again very important, क्योंकि देखिए वो जो टाइम स्केल है that is very important and, uh, it will help you throughout the geography. So इस वजह से वो जो वीडियो है वो आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। ये सब चीज़ें काफ़ी आसान हो जाएँगी अगर उसको आप लोग प्रॉपरली याद कर लेते हैं तो। इसके बाद हमारा आता है Permian times and this was another ice age. तो we have undergone multiple ice ages, multiple hot and warm, इस तरीके से हम लोग कंटिन्यूअसली एक you can say कि अप्स एंड डाउन से होके गुजरे हुए हैं। मीसोजोइक टाइम पे अगर आते हैं तो अगेन ये वार्म हो गया, रिलेटिवली ड्रायर हो गया with the forest that supported reptiles like dinosaur and warm and humid condition continued into the tertiary times with the evolution of mammal and first flowering plant. तो इस तरीके से मीसोजोइक में और लाइफ जो है वो डेवलप हो गई थी आगे।
Towards the towards late tertiary earth entered the ice house mode starting to cool, it culminate to the Pleistocene ice age और अल्टीमेटली फिर आइस एज, नया आइस एज आ गया और इस तरीके से हमारी नया सिस्टम बन गया था। ये जो आइस एज वगैरह का कंसेप्ट है ये डिस्कवर किया गया था अगासीज के द्वारा। नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये एक स्विस अमेरिकन अगासीज जियोग्राफर थे। He could infer about the ice age by studying fluvial glacial deposits like drumlin, moraine on the European plain. तो इन सब चीज़ों को देख करके फिर अल्टीमेटली इन्होंने आइस एज के बारे में बताया था। आगे अगर बात किया जाए तो the ice age was interspersed by relatively warmer phase, interglacial times या फिर फेजेस। तो again this is the thing that you have to memorise. देखिए यहाँ पर कोई अलग चीज़ नहीं है, कोई समझने वाली चीज़ ऐसा सच नहीं है। कुछ चीज़ें देखिए geography में आती हैं जो आपको सीधे याद करना होता है, यहाँ पर कोई चीज़ ऐसी नहीं होती है that you have to understand और समथिंग लाइक that. कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको रट्टा मारनी होंगी and based on that you can understand the things. जैसे कि यही जियोलॉजिकल टाइम स्केल, अगर आप इसे याद कर लेंगे फिर बाकी चीज़ें आप इसके साथ कोरिलेट कर सकते हैं, that will be kind of understanding of geological time scale, but it is certainly a factual concept. बाकी आगे बात करें तो कुछ और भी छोटे मोटे नेम्स दिए गए हैं इंटरग्लेशियल फेजेस ऑफ ब्रिटेन के बारे में। नाम याद करना है, इंपॉर्टेंट एज सच नहीं है, केवल और केवल दिया था इस वजह से लिख दिया गया है। जैसे गूंज हो गई, मिंडेल हो गया, रिस हो गई, वॉर्म हो गई, ये इंटरग्लेशियल फेजेस के नाम है जो कि ब्रिटेन में। इसी तरीके से नॉर्थ अमेरिका में अगर बात करें तो नेब्रास्कान हो गई, इलिनॉयज हो गया, एफ्टोनियन हो गया और विस्कॉन्सिन हो गया। तो ये हमारे पास कुछ इंटरग्लेशियल फेजेस हैं जो कि ब्रिटेन और नॉर्थ अमेरिका में अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम रखे गए हैं। क्लियर हो गया। Since the last 200 years, the planet has entered the greenhouse mode primarily because of the anthropogenic factors related to जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, अर्बनाइजेशन हो गया, एग्रीकल्चर हो गई, सबसिस्टेंस कल्चर हो गई, and the high emission of greenhouse gases and disruptive activities like deforestation, etc. तो ये चीज़ें हैं जिसके कारण से आज की डेट में ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट काफ़ी बढ़ गया है। इसके अलावा देखिए some of the major short term fluctuation जो कि प्लीस्टोसीन आइस एज में हुई थी वो थी कि अराउंड टेन थाउजेंड ईयर्स पहले there was a brief cooling जिसको हम लोग यंगर ड्राई फेज कहते हैं। एज अराउंड फाइव थाउजेंड के अराउंड में जब आए तो planet became warm and humid which resulted in growth and spread of ancient human civilization. The earliest और oldest tribe were able to inhabit part of Scandinavia and Arctic region. तो इस तरीके से यहाँ पर लाइफ जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होना, इधर उधर जाना शुरू हो गई। ट्वेल्व हंड्रेड एडी के दौरान में the temperature again cooled that forced abandonment of many of the Arctic habitation. और यहाँ से वाइकिंग्स जो हैं, जो कि पोलर एरिया में रहते थे, ये जो है बाकी अदर एरियाज में स्प्रेड हो गए and this has limited by the cold condition in north and is called as little climate optimum. अब देखिए ये जितनी भी चीज़ें हम लोग देख रहे हैं वो समय के साथ में चेंज हुई हैं and obviously we will call it as a climate change, but this climate change was not alarming. Why? Because it was happening naturally. ये सारी चीज़ें जो होती हैं नेचुरल तरीके से हो रही थी और इसमें ह्यूमन का कोई हाथ नहीं था। लेकिन आज की डेट में जो चीज़ें हो रही हैं that is the climate change, that is happening not naturally but because of the anthropogenic factors and that is why it is very alarming. क्योंकि यहाँ पर जो अब हमें आउटकम निकल करके आ रहे हैं वो डायरेक्टली ह्यूमन लाइफ को इम्पैक्ट कर रहे हैं, तो इस वजह से ये काफ़ी अलार्मिंग कंडीशन है। 1450 टू 1880 एडी के दौरान में अगर आते हैं तो there was a brief phase of cooling and it is called as a ice age. यहाँ पर जो रिवर थेम्स है वो जम गई थी। जैसे कुछ रिवर्स आप लोगों ने सुना होगा कि ठंड में जम जाती है, जैसे कि रिवर थेम्स ही हो गई। इनफैक्ट जो हमारी ग्रेट लेक्स हैं उसमें भी कई सारे पार्ट ऐसे होते हैं जो जम जाते हैं। जैसे आज की डेट में ही इस समय एक नया कंसेप्ट आया है omega, this is omega concept. और ये जो ओमेगा कंसेप्ट है वो जेट स्ट्रीम के कारण से ही बन रहा है और इस कारण से यूरोप में या फिर अमेरिका में, यूएस वगैरह में यहाँ पर क्या हो रही है कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डाउन भी हो जा रहा है और साथ ही साथ में बहुत हाई टेम्परेचर भी हो जा रहा है। मतलब ये एक तरीके से हीट वेव का केस आप ले सकते हैं। And this is a kind of the condition of the ice age you can say, क्योंकि जब ठंड हो रही है then obviously it will be a like a ice age. Temperature बहुत ज़्यादा डाउन हो जा रहा है, मोटी मोटी परतें जम जाती हैं बर्फ़ की, जो, अ, आपकी सड़क वगैरह है जम जाती है, गाड़ियों वगैरह पे जो होती है बर्फ़ की सिल्ली पड़ जाती है। तो मतलब ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो एक क्लाइमेटिक चेंज टाइप की कंडीशन हमें देखने को मिलती है। This is like omega concept, omega जो फॉर्मेट बन रहा है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? You can also write this omega concept here in the geological time scale या फिर Climate Change में जब भी आप बात करेंगे तो। However, since the advent of industrial revolution in 18th or 19th, uh, century, the temperature have warmed up on an average and, uh, the temperature rise was tracked by Milankovitch. This is actually पूरा एक साथ ही नाम है मिलानकोविच। ये रशियन साहब थे और इन्होंने एक कर्व बनाया था और बेसिकली उसके हिसाब से ग्लोबल वार्मिंग को इन्होंने बताया था कि what kind of global warming और what kind of temperature the globe is having right now and how it is changing with respect to the industrial revolution. So that was the thing. आगे हम लोग देख लेते हैं आखिर में कि कौन-कौन से ऐसे एविडेंसेस हैं जिनके बेसिस पे हम लोग ये बोल रहे हैं कि Climate Change हो रहा है। क्या चीज़ है आखिर वो?
तो यहाँ पर देखिए हम लोग जो अभी हम लोगों ने देखा कि अगासीज ने जैसे कि कुछ चीज़ें ऑब्जर्व की थी and based on that he studied and ultimately reported that there was a ice age, there was a change in temperature in the past. और वही सारे एविडेंसेस के बारे में हम लोग बातें करेंगे। Obviously it is going to be glacial and multi more things. कौन कौन सी चीज़ें हैं, जैसे almost all the evidence of the historical part, ये सारी की सारी इनडायरेक्ट एविडेंस ही आएंगी। इसमें से एक है जिसको हम लोग ग्लेशियल बोलेंगे, this is the fluvial glacier. और ये अगासीज ने जिस तरीके से खोजा था सेम वही चीज़ यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि मोरेन्स हो गई, ड्रमलिन्स हो गई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा आइस एज और एयर इंक्लूजन की स्टडी के बेसिस पे भी हम लोग बोल सकते हैं, जैसे आर्कटिक और एंटार्क्टिक के एरिया में we can get the fjords, और इस फियोर्ड के बेसिस पे हम लोग बोल सकते हैं कि there would have been ice ages, या फिर यहाँ पर आइस रही होगी at some point of time in the past, and ultimately that is why this kind of landform we are observing right now. Clear? The snow accumulation over millions of the year has now formed thick ice shelves and ice sheets, but as of, uh, snow accumulated air bubble have been trapped inside these ice sheet. These, uh, air bubbles are called as air inclusion. तो इनके अंदर में जो फंसी हुई चीज़ें हैं वही हैं basically. In recent years, vertical ice column from the Arctic and Antarctic have been drilled and extracted. Such column are called as ice cores. Study of air bubble and air inclusion and the proportion of gases and dust can give evidence of part climate of a part climate, for example जैसे कि higher proportion of the CO2 and all that जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती हैं। अब जैसे यहाँ पर कुछ कुछ एग्जाम्पल लिया गया है, but this is not important, so you can just simply skip these examples, किसी काम लायक ये एग्जाम्पल्स नहीं है। आगे बात करते हैं हम लोग Climate Change के ही और भी एविडेंसेस के बारे में। तो यहाँ पर आती है जैसे study of evaporate precipitate and sedimentation in the lakes and shallow sea. तो यहाँ पर भी जो हमारे पास चीज़ें मिल जाती हैं उनके बेसिस पे भी हम लोग Climate Change के एविडेंसेस को ऑब्जर्व कर सकते हैं। The dust from atmosphere and deposits from the land gradually precipitate out on lake floor and shallow seas, accumulating as thick sediment. Extracting vertical column of such sediment and studying such layers can be on, uh, in line for past climate history of the earth. Example के तौर पे यहाँ पर दिया गया है कि किस तरीके से ड्राई कंडीशन में सॉल्ट और डस्ट प्रपोर्शन जो है वो बढ़ जाता है। इसके अलावा देखिए पॉलन ग्रेन की स्टडी के बेसिस पे भी हम लोग बोल सकते हैं कि this is the evidence for climate change. कैसे? अब यहाँ पर क्या है कि on the lake floor the sediment will include precipitate as pollen grain. The pollen grain represent the specific species of vegetation, और उसके बेसिस पे हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर ये दबी होगी, दबने के बाद में Climate Change हुआ होगा और Climate Change के कारण से फिर जो भी सीजनल वेरिएशंस वगैरह हुई हैं वो सब हमें देखने को मिली होंगी।
इसके बाद आती है हमारी फॉसिल्स एविडेंस के बारे में। अब देखिए ये सारी चीज़ें आपके लिए ये फैक्चुअल ही हैं, इसमें कुछ ऐसा समझने वाली चीज़ नहीं है। देखिए फॉसिल एविडेंस के बारे में बात करें तो you have already undergone this kind of discussion, आपने ये चीज़ें जानती होंगी। फुल फॉसिल फ्यूल के बारे में तो सब लोग जानते हैं। The fossils and the remains of prehistoric life form can be insightful of past climate. For example, fossil of plants with, this is with, uh, uh, with बाकी जो लीव्स वगैरह ड्राई कंडीशन में सूख जाती हैं और अल्टीमेटली वहाँ पर गिर करके एविडेंस बना देती हैं। Fossils of the plant with thick and wide leaves are warm and wet conditions. Fossil with fiber hairy long root indicate semi arid and regions and बाकी सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाएंगी क्या चीज़ें हैं। आगे अगर बात किया जाए so we have, uh, again a sea level change, जिसको हम लोग बोलते हैं एक, uh, एक टैक्टिक बोलते हैं इसको, तो एक टैक्टिक आप इसे समझ लीजिएगा। So this is the fall in sea level is generally indicative of ice age, और यहाँ से हमें पता चल जाता है कि प्लीस्टोसीन आइस एज वाली कंडीशन के जैसे ही रहा होगा। Rise in the sea level would imply warmer condition with a melting glacier and ice shelves near to the, uh, water level. So this is the basically evidence. यहाँ पर, uh, जो चीज़ें हैं वो आपको याद ही करनी है, जितने भी एविडेंसेस हैं। कुछ एविडेंस ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे, बट कुछ एविडेंस ऐसे होंगे जो आपके लिए नए होंगे, तो आप लोग उसे याद कर लीजिएगा। आगे बात करते हैं what are the causes of climate change. So we have a number of climate change के Cause हम लोग जानते हैं, बट वो जितनी भी चीज़ें जानते हैं सब के सब वो इन्वायरमेंटल हैं। लेकिन इन्वायरमेंटल वाली जो चीज़ है वो जनरल होती है, जनरल स्टडीज़ में आती है। लेकिन यहाँ पर optional लिख रहे हैं आप, तो यहाँ पर कुछ हम लोग टेक्निकल चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे। अब ये टेक्निकलिटी क्या-क्या है, जैसे सन और अर्थ के बीच की जो पोजीशन है, जो चेंज है, उसके बारे में बात करेंगे, यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल आप बोल सकते हैं। दूसरा, अर्थ की जो अपनी पोजीशन है, जैसे अपना जो टिल्ट है और जो घूम रहा है, इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। सो ये जो चीज़ होगी this is going to be only only and purely geography, ठीक है। जैसे most of the contemporary concern of the climate change and global warming are those related to anthropogenic factor, जो कि हम लोग जनरल बोलते हैं, and this is related with the disruption of natural heat budget या alternation that, uh, change the albedo of surface और बाकी सारी चीज़ें जो आप ऑलरेडी जान रहे हैं। इसके अलावा the shorter time span factors and short term causes are mostly those related to fluctuation related to solar radiation.
अब देखिए यहाँ पर हम लोग अब धीरे धीरे सन के बारे में पहले बात कर लेते हैं। अब जैसे सन है, सन के अंदर जो होती है फ्यूज़न रिएक्शन होती है, हालाँकि फ्यूज़न फिजन दोनों ही होती है, but the fusion is the thing that is actually, uh, giving it the energy. और इसके बेसिस पे यहाँ पर इसका जो फोटोस्फीयर है, कोरोना है, यहाँ पर क्या है कि एनर्जी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होते जाती है। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा, बच हम लोगों ने पढ़ भी रखे हैं कि तीन लेयर होते हैं, वन इज़ द फोटोस्फीयर जो बीच वाली होती है, बाकी को-, कोरोना होती है और फिर इसकी जो बाहर की सरफेस होती है, ठीक है। द सन स्पॉट, अब ये सन स्पॉट भी आ जाता है जो कि बेसिकली एक डार्क एरिया होती है और ये हमेशा हर ग्यारह साल में इस तरीके से निकल करके आता है। तो this is what, this is a kind of climate change, because अगर ये स्पॉट आ जाएगा then obviously there will be, there will be a little less number of solar flares that will reach to the planet Earth और ultimately there will be decrease in temperature और इस तरीके से केसेस हो जाएँगे। अब जैसे यहाँ पर बताया गया है कि ईयर ऑफ नाइनटीन नाइंटी एट, दो हज़ार बारह, दो हज़ार तेरह यहाँ पर सन स्पॉट आया था with the higher temperature in strong heat wave और यहाँ पर साइक्लोन डिजास्टर ये सब चीज़ें जो होती हैं वो जन्मी थी और इसे हम लोग बोलते हैं Maunder's minimum. So this is the thing that you should know and, uh, आगे बढ़ा जाए तो लॉन्ग टर्म जो कॉजेज होते हैं वो सन के और अर्थ की ज्योमेट्री के बेसिस पे, यानी इन दोनों की पोजीशन पर काफ़ी कुछ डिपेंड कर जाता है। इसमें तीन एस्पेक्ट हैं, एक है इलेक्ट्रिसिटी ऑफ अर्थ ऑर्बिट, दूसरा है इलास्टिसिटी एक्चुअली है, दूसरा है ऑब्लिक, तीसरा है प्रिसीजन ऑफ इक्विनॉक्स। अब जैसे अर्थ के बारे में ही बात करें तो अर्थ जो है वो इलिप्टिकल है, जहाँ पर इस तरीके से मूवमेंट होती है, एक तरफ सन होता है एक इसके फोकस पर और दूसरे फोकस फ्री होता है और अल्टीमेटली ये इलिप्टिकल ऑर्बिट में, अ, घूम रही होती है। The orbit is known to fluctuate from extreme eccentric shape to relatively more circular shape. This can impact the average temperature of winter and summer. तो इस तरीके से यहाँ पर चेंजेस होते रहते हैं क्योंकि इलिप्टिकल ऑर्बिट भी जो होती है this is tilted actually and that is why हमें अलग-अलग तरीके की यहाँ पर जो टाइड्स होती हैं वो भी हमें मिलती हैं। In fact we have seen, uh, fluctuation in tide also because of this, uh, change in the जो भी ऑर्बिट वगैरह है। बाकी ऑब्लिक के बारे में बात करें तो हमें पता है कि अर्थ जो है वो टिल्टेड है and, uh, with the periodicity of forty thousand year earth की जो एक्सिस है this fluctuate by twenty one degree to twenty five degree and this change, uh, जो टिल्ट या एक्सिस वगैरह है इसके कारण से seasonal change in the contrast of the temperature भी हमें देखने को मिल रहा है and that is again creating a climate change की condition. Clear? Now precision of equinox के बारे में बात करें so we can observe from here, अगर टिल्ट हो रहा है, अगर इसकी ob-, अ, जो ट्रेजेक्टरी है उसमें चेंज आ रही है तो obviously it is going to be a change in equinoxes also. Presently जो टिल्ट है with the vertical axis point towards north star and fix date for solstice and equinox.
Axis is known to fluctuate between North Star and uh, star Vega, because of which timing of changing the season and uh, uh, its a month and equinox will ultimately altered. और इस बेसिस में यहाँ पर हमें चेंजेस देखने को मिल जाते हैं और ये सब के सब अल्टीमेटली Climate Change को ही बढ़ाते हैं। क्लियर? इसके अलावा देखिए वोल्केनिक इरप्शन भी है और टेक्टोनिक मूवमेंट भी है, जिसके बेसिस पे भी हमें Climate Change देखने को मिलती है। And this is all obviously natural, ये सारी की सारी चीज़ें नेचुरल हैं। जैसे एक एक चीज़ के बारे में देख लेते हैं, जैसे even every mountain building phase has been followed by ice age ऐसा पाया गया है। जैसे प्री कैम्ब्रियन हो गया, उसके बाद से आर्कियन, ठीक है, Permian ice age was followed after this Caledonian, तो सिमिलरली प्लीस्टोसीन आइस एज वगैरह हो गया। तो यहाँ पर क्या है कि माउंटेन बिल्डिंग के साथ साथ आइस एज भी हमें ऑब्जर्व की है। This may be because the tectonic events, volcanic uh, eruption, collision, mountain building are associated with the release of tremendous amount of geothermal energy, और इसी कारण से हमें इस तरीके की जो आइस एज वगैरह है वो देखने को मिली है। क्लियर हो गया। Major volcanic eruption are known to expel tremendous amount of dust into the atmosphere. अब सीधी सी बात है, वोल्केनिक इरप्शन होगा तो वो डस्ट आएगा ही आएगा, और डस्ट के कारण से फिर इंसोलेशन में प्रॉब्लम होगी और अल्टीमेटली एल्बिडो में, और इस तरीके से कूलिंग स्टार्ट हो जाएगी, because albedo जो पहले आ रहा था वो नहीं आ पाएगा, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन जो नहीं आ पा रही थी वो नहीं आ पाएँगी। अब जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे कहा गया है, जैसे माउंट असोमा जो कि एशिया में ही है, माउंट कतमई, इन सब जगहों पर हमने इंसोलेशन में रिडक्शन नोट किया है और इसके कारण से ऑब्वियसली टेम्परेचर भी कम हो गई है। इसी तरीके से माउंट कराकाटसो में भी सेम इसी तरीके की कंडीशन हुई थी और अल्टीमेटली हम लोगों ने एक इंसोलेशन में कमी जो है वो नोट किया है। So this is again very general thing and you must have gone through with it, जानते होंगे इसके बारे में। आगे देखिए मीटियोरॉइड इंपैक्ट के बारे में है and this is again a natural thing. अब यहाँ पर क्या होता है कि प्री कैम्ब्रियन हिस्ट्री में in the absence of atmosphere the tremendous meteoroid impact जो है वो हुआ था और उसके कारण से ऑब्वियसली ग्लोबल टेम्परेचर वो इंक्रीज करेगा ही करेगा, क्योंकि देखिए कोलिजन हुआ प्लस मीटियोरॉइड की अपनी स्पीड, अपनी एनर्जी और अल्टीमेटली वो अर्थ में आ रही है, तो एनर्जी ज़्यादा होगी तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो डिस्ट्रीब्यूशन भी उतना ही ज़्यादा होगा और ultimately Climate Change. Clear? With the atmosphere forming most of the meteor now get burnt away और अल्टीमेटली यही एनर्जी दे देते हैं। क्लियर? बाकी आपके एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स हैं और एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स तो I guess ज़्यादा कुछ डिस्कस करने की बात नहीं है और ये आप ऑलरेडी जान रहे होंगे, जैसे कि जो भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ है उनके कारण से इंड्यूस्ड Climate Change हो जाती है, उसके कारण से ग्लोबल वार्मिंग, एमिशंस काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। इसके अलावा deforestation, industrialisation, urbanisation, agricultural activity वाली जितनी भी चीज़ें होती हैं, इन सारी चीज़ों के कारण से अल्टीमेटली हमारी Climate Change आ रही है।
इसके अलावा the temperature and pattern in the urban area get, uh, got altered, the emission changes in the atmosphere, chemistry and proportion of natural gases. तो जितनी भी चीज़ें वो अल्टीमेटली ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण से हमारी जो गैसेस का एटमॉस्फेयर में कंपोजिशन है वो चेंज हो रहा है। इसके अलावा पॉल्यूटेंट्स हो गए, ये भी कहीं ना कहीं, अ, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। बाकी जितने पर्टिकुलर मैटर्स हैं या फिर जो भी हार-, हार्मफुल गैसेस हैं वो भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, not only to the atmosphere but also to the ozone layer. Clear है? बाकी इसके बारे में जो चीज़ें लिखी गई हैं they are self explanatory and these are having बहुत ज़्यादा देखिए इन्वायरमेंट में ऑलरेडी डिस्कस भी कर रखे हैं और चीज़ें आसान भी हैं, so we are not getting into it, you guys already know about it. आगे देख लेते हैं विंड का क्या इंपैक्ट है। So this is, this may be new to you कि आखिर में विंड का क्या फ़र्क आ रहा है यार। So large scale high construction like skyscrapers can block the regular passage of wind. So इतना अर्बनाइजेशन, इतनी हाई हाई बिल्डिंग खड़ा कर दिए हैं जिसके कारण से विंड को पैसेज में एक प्रॉब्लम हो रही है। Even to the birds also, ये भी लाइटनिंग के कारण से इन लोगों को दिन और रात में अंतर पता नहीं चल पाता और फिर अल्टीमेटली जो बर्ड्स हैं वो मूव कर जाती हैं रात के अंधेरे में भी, लेकिन वो, आ, मतलब लाइटनिंग काफ़ी हो रखी है और इसी कारण से, अ, बर्ड्स की संख्या में काफ़ी डिक्लाइन देखने को हमें मिला है because of this kind of thing. Okay, so this is creating a funneling effect such as the wind pickup speed when passing between the tall buildings. और इस तरीके से इनको एक फनल इफेक्ट, जैसे आप लोगों ने मे भी पढ़ा होगा in the physics, fluid mechanics में पढ़ा जाता है कि suppose this is the thing, मान लेते हैं कि यहाँ पर जो फ्लूइड है उसकी वेलोसिटी v है, इसका एरिया ए है, एंड यहाँ पर मान लेते हैं कि यहाँ पर वेलोसिटी v dash है और एरिया जो है वो ए डैश है। देन कंटिन्यूटी इक्वेशन बोलती है कि A V is equals to A dash V dash, यानी कि अगर मान लेते हैं कि एरिया अगर ज़्यादा है तो ऑब्वियसली वेलोसिटी कम होगी, और वही अगर एरिया कम होगा तो वेलोसिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। और यही कारण है कि टनल्स वगैरह में आप जब भी पास करेंगे बहुत तेज़ आपको हवा लगती है, और जैसे ही टनल के बाहर आएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा अरे हवा भी चल रही थी क्या। So this kind of thing generally happen, ठीक है। इनफैक्ट, uh, जितने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं, जैसे हमारी टॉप जो आई आई टीज़ वगैरह हैं, वहाँ पर इस तरीके की टनल्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगी। एंड, uh, ऐसा बनाया जाता है, वेंटिलेशन रहे, ग्रीन बिल्डिंग वगैरह बनाई जाती हैं। इसके अलावा this is a Venturi effect, this effect in major hazard for air navigation. Large scale construction can obviously alter the surface area and characteristic of surface absorption and, uh, natural albedo. So इस तरीके से हमारे पास जो प्रॉब-, चीज़ें हैं वो विंड को भी इक्वली इम्पैक्ट कर रही हैं। अब हम लोग आ जाते हैं अपने जरा Urban Climate वाले टॉपिक पे। This is the last topic for, uh, this whole chapter and, uh, we have completed our climatology after completing this Urban Climate वाला टॉपिक। ज़्यादा कुछ खास नहीं, अर्बनाइजेशन का ही कंसेप्ट है। तो Urban Climate क्या होता है, एक क्लाइमेटिक सेट है, ये क्लाइमेट कंडीशन की एक सेट है that exist in large metropolitan areas or densely populated city and that is different from the surrounding rural area.
क्योंकि यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा जैसे सीमेंट की प्लास्टरिंग हो रखी होती है, फिर उसके बाद से रूफ रहता है, जिसके कारण से जितनी एनर्जी आती है it get reflected और अल्टीमेटली जो होती है वो ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करती है। और इस तरीके से अगर रूरल एरिया से अगर आप कंपेयर करेंगे, there will be less greenery, there is high level of urbanization, और इस कारण से यहाँ पर हीट वेव्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। बाकी अगर आगे बात करें, so there are following following are the nature of urban climate. क्या क्या चीज़ें हैं? It is warmer areas approximately two degree centigrade than surrounding rural area. इसके अलावा central areas of the city have a higher mean trans temperature than surrounding areas, and due to warmer areas it is also called as urban heat island. So urban heat island के बारे में तो खैर हम लोग दिन डिस्कस ही कर लिया है। The average humidity in the urban area is lower than that the surrounding, और इसी कारण से यहाँ पर जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं, जिसे आप एरोसॉल्स वगैरह भी बोल सकते हैं, वो लटके रहते हैं। इसके अलावा the vegetation and wild life in the urban area are certainly lower than the surrounding areas. बाकी तो खैर आप लोग इसके बारे में जानते हैं, this is quite simple thing, ठीक है। आगे अगर बात किया जाए, so this was the last paragraph. Urban climate is warmer, किस वजह से? The use of concrete और बाकी टार ब्रिक वगैरह जितनी भी यूज़ की जाती हैं, अर्बनाइजेशन वगैरह यूज़ की जाती है, जिसके कारण से यहाँ पर हमारी जो टेम्परेचर है वो जनरली हाई हो जाती है। आगे अगर बात करें तो क्या इम्पैक्ट है इस पूरे के पूरे Urban Climate का, तो देखिए बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। Urban and the cities are the hotspot of green house, और यही कारण है कि यूएनईपी ने कहा है कि cities are responsible for 75% of the green house gases. इसके अलावा अर्बन सिटी जो है वो अब धीरे-धीरे अर्बन हीट आइलैंड में कन्वर्ट हो जा रही है। So there are lot more problems with respect to this urban climate, तो इसी को हमें ध्यान रखना है, इसी को हमें बचाने की ज़रूरत है। बाकी जो भी चीज़ें हैं you can go through with it, these are very simple and these things that you already know. बाकी इन्वायरमेंट वाली पूरी डिस्कशन है, so we are not getting into it. So this is the end of our lecture and end of climatology chapter also. Next, uh, discussion onwards we are going to discuss oceanography और बाकी उसके बारे में चीज़ों जो होंगे उसको देखेंगे हम लोग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.